Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूँ सीमा और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है फ्रेंड्स। और मेरी गला थोड़ा सा ख़राब है तो प्लीज़ अवॉइड कीजिए। तो ये जो प्लांट्स आप देख रहे हो ये nasturtium की प्लांट है जो कि मैंने अमेज़ोन से मंगाई थी और मैंने इसकी शेड लगाई थी। तो ये जो सभी सीडलिंग है वो अच्छे से अभी बड़ी भी होने लगी है, लेकिन मैंने जो तबीयत ठीक मेरी ठीक नहीं थी तो अलग नहीं कर पाई और एक प्लांट पे ही एक सॉरी एक पॉट पे ही तीन चार प्लांट पांच प्लांट भी रह गई है और इसलिए इसकी ग्रोथ थोड़ी सी कम हो रही है। और कुछ कैलेंडुला की प्लांट जो थी उसको मैंने अलग अलग करके लगाई थी, लेकिन ये nasturtium मुझसे अलग नहीं हो पाए, मैंने इसको नहीं शिफ्ट नहीं किया और एक ही पॉट पे लगभग चार पांच प्लांट करके रह गई है। अभी तो इस पे कलियाँ आने लगी है और ये वेरिगेटेड वैरायटी की है। मुझे पता नहीं था कि ये वेरिगेटेड वैरायटी की होगी या फिर जो नॉर्मल वैरायटी है वो होगी। इसकी लीव्स भी बहुत ही खूबसूरत लग रही है। इसकी लीव्स पे जो जो येलो कलर की डॉट्स है उसके कारण बहुत अच्छी लग रही है। और ये वाला यहाँ कुछ प्लांट है जो कि ये जो नॉर्मल nasturtium है ये, ये है और इसकी कुछ को मैंने यहाँ लगभग तीन चार दिन पहले मैंने इसको अलग करके मिट्टी पे लगा दिया। कुछ कैलेंडुला भी मैंने नीचे लगाया हुआ है। और इस बार तबीयत इतनी ख़राब थी कि नहीं कर पाई अलग पॉट पे। कुछ एस्टर की प्लांट भी मैंने लगाई है, कुछ कैलेंडुला पे अभी फ्लावरिंग भी शुरू हो चुकी है। अभी जाके, जबकि अभी गार्डन पे फ्लावरिंग शुरू हो जाना चाहिए था, लेकिन मेरी गार्डन पे सिर्फ अभी मैं जो प्लांट है वो लगा रही हूँ। पता नहीं कब इस पे फ्लावरिंग होगी और कब ये प्लांट ग्रोथ पकड़ेगी। तो मैं इन पे सभी प्लांटों पे आज इसकी गुड़ाई भी मैंने कर दी है और इन पे खली का पानी मॉर्निंग को मैंने दी थी, गुड़ाई करके खली का पानी मैंने दी थी। तो सोचा कि इसकी वीडियो भी आपके साथ शेयर करूँ फ्रेंड्स। तो कैसा लगा वीडियो ज़रूर बताना। खली का पानी इसलिए दे रही हूँ ताकि ये अच्छी ग्रोथ पकड़े और इससे फ्लावरिंग बहुत अच्छे से स्टार्ट हो। तो यही थी वीडियो। मेरी वीडियोस को देखने के लिए आप सभी का बहुत।